देश में EVM को लेकर हंगामा मचा हुआ है। विपक्ष लगातार इस पर सवाल उठा रहा है। EVM से नहीं बल्कि बैलेट पेपर से चुनाव कराने की मांग की जा रही है। इसी बीच Supreme Court के वकीलों ने भी EVM को लेकर Modi Sarkar के खिलाफ Jantar Mantar पर हल्ला बोल दिया है। क्या कुछ है खबर, देखिए इस रिपोर्ट में।
Jantar Mantar में हजारों लोग जुटे, हाथों में तख्तियां लिए ये लोग लोकतंत्र बचाने का संघर्ष कर रहे हैं। वोट की चोरी को रोकने की मांग कर रहे हैं, EVM को हटाने की मांग हो रही है। लगातार दूसरे दिन दिल्ली में EVM को लेकर विरोध किया गया। विरोध तेज होता जा रहा है, चुनाव आयोग सवालों में है, लेकिन उसकी ओर से साफ कह दिया है कि ना तो सफाई देंगे और ना ही बैलेट पेपर से चुनाव कराएंगे। चुनाव आयोग जिद पर अड़ा हुआ है तो EVM को लेकर विरोध भी तेज होता जा रहा है। विरोध प्रदर्शन के बीच वकील भानु प्रताप सिंह ने Modi Sarkar पर जमकर आरोप लगाए। उन्होंने कहा कि Modi Sarkar EVM से वोट चोरी करके बीजेपी चुनाव जीत रही है। अगर EVM हटा दी जाए तो Modi Sarkar एक चुनाव नहीं जीत पाएगी, उनकी झूठी लोकप्रियता देश के सामने आ जाएगी। देश के लोग मोदी को हटाना चाहते हैं, लेकिन EVM की मदद से ये लोग सत्ता में बने हुए हैं। EVM से निजात दिलाने के लिए अगर हम लोगों को अपनी जान भी देना पड़े तो कोई दिक्कत नहीं है, और अगर इसमें समय भी लगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इस देश को बचाना जरूरी है, इस देश के संविधान को बचाना जरूरी है, इस देश के लोकतंत्र को बचाना जरूरी है, और सबसे ज्यादा इस देश की जनता को, जो हमारी आने वाली पीढ़ी है, उसके भविष्य को बचाना बहुत जरूरी है। मौके पर सिविल सोसाइटी के लोगों ने भी कहा कि EVM को हटाना जरूरी है, तभी देश में लोकतंत्र बचा रहेगा। db live ki report.